वैसे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कई जुमले हैं दोस्तों, मगर मेरा पसंदीदा मोदी जुमला है, मोदी है तो मुमकिन है। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं दोस्तों? जैसा कि आप जानते हैं, केंद्र सरकार में भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से आश्रित है तेलुगु देशम पार्टी है, यह कहा जाए चन्द्रबाबू नायडू पर। आप जानते हैं आज सुबह क्या खबर आई है? आज सुबह खबर यह आई है कि 371 करोड़ के स्किल डेवलपमेंट स्कैम, जिसमें चन्द्रबाबू नायडू को तिरपन दिन जेल में बिताना पड़ा था, उस मुद्दे को लेकर मोदी सरकार की एजेंसी ईडी ने उन्हें क्लीन चिट दे दी है। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, जब जगन रेड्डी भारतीय जनता पार्टी के साथी थे, तब सीआईडी ने एक केस की शुरुआत की थी दोस्तों, और सीआईडी की जांच के आधार पर ईडी ने अपनी तरफ से केस किया था। नतीजा, चन्द्रबाबू नायडू करीब तिरपन दिनों तक जेल में रहे थे। अब ईडी ने उन्हें क्लीन चिट दे दी है, यानी भारतीय जनता पार्टी की वाशिंग मशीन एक्टिव हो गई है, सक्रिय हो गई है। एक तरफ यह सब किया जा रहा है दोस्तों, और दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में माहौल को भड़काने की कोशिश की जा रही है। क्यों? ताकि इस तरह की खबरों पर पर्दा डाला जा सके। आपको, आपके बच्चों को दंगाई बनाया जा रहा है, मगर दूसरी तरफ यहां पर भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह से एक्सपोज हो रही है। और चूंकि महाराष्ट्र चुनावों की घोषणा हो चुकी है दोस्तों, और आप जानते हैं 23 नवंबर को महाराष्ट्र चुनावों के नतीजे आ जाएंगे, इसीलिए ये जो भारतीय जनता पार्टी की वाशिंग मशीन है ना, इसका महाराष्ट्र कनेक्शन क्या है यह भी मैं आपको बतलाऊंगा। मगर यह खबर अपने आप में बहुत शॉकिंग है दोस्तों। चन्द्रबाबू नायडू को क्लीन चिट दे दी है मोदी सरकार की एजेंसी ने। 371 करोड़ का घोटाला, तिरपन दिन चन्द्रबाबू नायडू को जेल में रहना पड़ा था। इससे दो ही चीजें सामने उभर कर आती हैं। पहली बात, भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार के बारे में बिल्कुल भी गंभीर नहीं है, सिर्फ एक जुमला है। दूसरी बात, चन्द्रबाबू नायडू जब विपक्ष में थे तो संभवतः उन्हें ब्लैकमेल किया गया था कि आप हमारे पाले में आ जाएं। नतीजा आपके सामने है, एक तीर से दो शिकार, चन्द्रबाबू नायडू का केस भी गायब हो गया और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में बनी हुई है। मैं समझना चाहता हूं दोस्तों, यह दोहरे मापदंड भारतीय जनता पार्टी लाती कहां से है? और प्रधानमंत्री एक के बाद एक आप ऐसे जुमले कैसे बोल सकते हैं? एक तरफ तो मोदी है तो मुमकिन है, फिर आपने क्या कहा था? न खाऊंगा, जी सुनिए,
और मेरा तो मंत्र है, न खाऊंगा न खाने दूंगा।
और फिर आपने क्या कहा था कि आप भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हैं। याद है कि नहीं आपको मोदी जी? सुनिए आपने क्या कहा था।
अगर उनकी घोटाले की गारंटी है तो मोदी की भी एक गारंटी है।
और मेरी गारंटी है, हर घोटालेबाज पर कार्रवाई की गारंटी।
तो दोस्तों, ये जो मामला है, जैसे मैंने बताया, 371 करोड़ का घोटाला और तिरपन दिन तक वो जेल में रहे थे। जाहिर सी बात है दोस्तों, इस मुद्दे पर कांग्रेस उग्र है। कांग्रेस की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत का बयान आपके स्क्रीन पर। याद होगा सितंबर 2023 में चन्द्रबाबू नायडू जेल गए थे। अब ईडी ने उसी स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन से जुड़े घोटाले में उन्हें क्लीन चिट दे दी है। यह जादू इसलिए हुआ है क्योंकि वो मोदी की वाशिंग मशीन में धुल गए। नरेंद्र मोदी का विरोध करो तो भ्रष्टाचारी, उनके साथ आ जाओ तो केस खत्म। सुप्रिया श्रीनेत कहते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आप ढोंगी हैं। और मैं आपसे कुछ और चेहरों से आपका परिचय कराना चाहता हूं, चूंकि महाराष्ट्र को लेकर चुनावों की घोषणा हो गई है। अजीत पवार, हम्म, अशोक चव्हाण, नारायण राणे, छगन भुजबल, ढेरों नाम है दोस्तों। प्रफुल्ल पटेल, एक के बाद एक कई नाम, सब भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे हुए। ये भारतीय जनता पार्टी में छलांग लगाते हैं, सारे मामले गायब हो जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों अजीत पवार का मामला, क्योंकि मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अजीत पवार के मामले में आपको याद होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंच पर खड़े होकर कहा था कि ये जो पॉलिटिकल पार्टी है इसमें हजारों करोड़ के घोटाले हैं। मगर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि लोकसभा चुनावों से पहले क्या हुआ था, आपके सामने खबर। अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा को बड़ी राहत, पच्चीस हजार करोड़ के बैंक घोटाले में मिली क्लीन चिट। महाराष्ट्र के deputy chief minister Ajit Pawar की पत्नी सुनेत्रा पवार को महाराष्ट्र पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा की ओर से बड़ी राहत मिली है। ईओडब्ल्यू ने कथित पच्चीस हजार करोड़ के एमएससीबी बैंक घोटाले मामले में सुनेत्रा को क्लीन चिट दे दी है। आपको याद है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पवार फैमिली के बारे में क्या कहा था? याद है कि भूल गए? प्रधानमंत्री कहीं आप तो नहीं भूल गए आपने क्या कहा था अजीत पवार के बारे में और पूरी पवार परिवार के बारे में? याद दिलाता हूं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बुलंद आवाज में सुनिए क्या कहा था अजीत पवार और उनकी पूरी फैमिली के बारे में।
अगर मैं एनसीपी की बात करूं तो एनसीपी पर भी करीब करीब सत्तर हजार करोड़ रुपए के घोटालों का आरोप है। महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक घोटाला, महाराष्ट्र सिंचाई घोटाला, अवैध खनन घोटाला, इनकी लिस्ट भी बहुत लंबी है।
दोस्तों, जिस बात को लेकर यहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अजीत पवार को गरिया रहे हैं, वो मामला क्या था जिसको लेकर अजीत पवार को क्लीन चिट मिल गई जब से वो बीजेपी की गोद में आके बैठे? वो मामला क्या है आपकी स्क्रीन पर। महाराष्ट्र के deputy chief minister Ajit Pawar की पत्नी सुनेत्रा पवार को महाराष्ट्र पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा की ओर से बड़ी राहत मिली है। ईओडब्ल्यू ने कथित पच्चीस हजार करोड़ रुपए के एमएससीबी बैंक घोटाले मामले में सुनेत्रा को क्लीन चिट दे दी है। और जाहिर सी बात है दोस्तों, इसकी निंदा उस वक्त जो है उद्धव सेना ने की थी। और मुद्दा सिर्फ यहां पर अजीत पवार का नहीं है, क्योंकि कार्यक्रम की शुरुआत मैंने ताजा घटनाक्रम से की थी। चन्द्रबाबू नायडू को क्लीन चिट, वो चन्द्रबाबू नायडू जिनके समर्थन पर टिकी हुई है भारतीय जनता पार्टी केंद्र में, वो चन्द्रबाबू नायडू जो तिरपन दिन जेल में थे। अब ये दूसरा मामला देखिए, प्रफुल्ल पटेल, इन पर आरोप बहुत गंभीर थे दोस्तों। इन पर तो आरोप थे कि अंडरवर्ल्ड के सरगना इकबाल मिर्ची के साथ इनके संबंध हैं। याद है आपको, इनके दफ्तर के चार मालों को मोदी सरकार की एजेंसी ईडी ने सील कर दिया था। मगर फिर रहस्यमय ट्राइब्यूनल का फैसला आता है। आपकी स्क्रीन पर इंडिया टुडे की खबर, tribunal quashes attachment of Praful Patel's Mumbai property in DHFL Mirchi case. Iqbal Mirchi और डीएचएफएल मामले में ट्राइब्यूनल ने फैसले को पलट दिया। और दिलचस्प बात यह है, जब ट्राइब्यूनल ने फैसले को पलटा तो ईडी ने इसे आगे चुनौती नहीं दी। अरे भाई बताइए, भारतीय जनता पार्टी तो कितना करारा प्रहार करती थी प्रफुल्ल पटेल पर, क्या-क्या नहीं कहते थे आप लोग, हम्म, क्या-क्या नहीं कहते थे आप इनके बारे में। और अब जब ट्राइब्यूनल ने फैसला पलटा तो ईडी ने इसे चुनौती ही नहीं दी। अशोक चव्हाण भारतीय जनता पार्टी में अब दिलचस्प बात यह है कि इनको राज्यसभा भेजा गया है। मैं आपको पुराना बयान सुनाना चाहता हूं क्योंकि इनका नाम आदर्श हाउसिंग घोटाले में आया था। याद कीजिएगा दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और देवेंद्र फडणवीस ने किस तरह से महाराष्ट्र की चुनावी सभा में महाराष्ट्र की जनता को याद दिलाया था, क्या-क्या नहीं कहा था, सुनिए।
यहां महाराष्ट्र में इन लोगों ने किस तरह एक आदर्श सोसाइटी बनाने की कोशिश की थी, शहीदों के परिवार को धोखा दिया था। इससे तो नांदेड़ और पूरा भारत भली भांति परिचित है। आप जानते हैं ना वो कौन है, पता है?
अशोकराव चव्हाणांना इतके वेळा मंत्री बनवलं, मुख्यमंत्री बनवलं, इतके वेळा संधी दिली, पण मला सांगा या नांदेड शहराचा चेहरा आणि या नांदेड जिल्ह्याचा चेहरा ते बदलवू शकले का? या ठिकाणी विकास करू शकले का? बंधू भगिनींनो, ते याकरता विकास करू शकत नाही. याचं कारण तुम्ही बघा, ते लीडर नाही आहेत. अशोकराव लीडर नाही आहेत, अशोकराव डीलर आहेत. तुम्ही बघा, रॉकेल पासनं तर पेट्रोल पंपापर्यंत डीलरशिप कोणाची, मोटरसायकल पासनं मोटर गाडीपर्यंत डीलरशिप कोणाची, सगळी डीलरशिप त्यांची. हे डीलर आहेत, हे लीडर नाही आहेत. या नांदेड
तो आप देख रहे हैं दोस्तों क्या क्या हो रहा है। चन्द्रबाबू नायडू, अजीत पवार, प्रफुल्ल पटेल, अशोक चव्हाण, छगन भुजबल, नारायण राणे, पूरी लंबी चौड़ी फहरिस्त है। भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाओ, वाशिंग मशीन आपको धो देगा। और आपको क्या किया जा रहा है? आपको दंगा और नफरत में जो है दफन करके रखा जा रहा है। उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है दोस्तों पिछले कुछ दिनों से आप जानते हैं। बहराइच में एक टकराव हुआ जिसमें गोपाल मिश्र एक छत पर चढ़ता है, वहाँ पर इस्लामिक झंडे को हटाता है, भगवा फहराता है और उसके 25 मिनट बाद उसे चाकुओं से गोद कर मौत के घाट उतार दिया जाता है। आरोप मुसलमानों पर लगता है। खबर यह आई कि इस धार्मिक जुलूस से पहले वहाँ पर आपत्तिजनक डीजे के गाने चलाए जा रहे थे। गोपाल मिश्रा की मौत हो गई है। वो गोपाल मिश्रा जो इसी नफरती राजनीति में बहकर शायद ये सब कर रहा होगा। बाराबंकी की ये वीडियो को देखिए दोस्तों, ये वीडियो तो मैं आपको सुना भी नहीं सकता हूँ। एक मस्जिद के सामने डीजे चल रहा है और इसमें माँ की गाली दी जा रही है। वो माँ की गाली क्या है मैं आपको सुना भी नहीं सकता हूँ दोस्तों। यानी कि दुर्गा विसर्जन की यात्रा जा रही है, माँ की यात्रा जा रही है और माँ की गाली दी जा रही है मस्जिद के सामने खड़े होकर, चप्पल भी फेंकी गई। यानी कि भारतीय जनता पार्टी चन्द्रबाबू नायडू, अजीत पवार, अशोक चव्हाण, प्रफुल्ल पटेल सबको क्लीन चिट देगी। उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं। अनुराग ठाकुर, उनका एक वाहियात प्रवक्ता है अजय आलोक। अजय आलोक के बच्चे तो अमेरिकी नागरिक हैं, मगर वो रोज प्राइम टाइम में नफरत उगलता रहता है। <laughs> रवि किशन, उनकी बेटी भी विदेशों में पढ़ती हैं। शिवराज सिंह चौहान, उनके बेटे ने भी विदेश से शिक्षा ली है। निशिकांत दुबे, उनके बेटे ने न सिर्फ विदेश से शिक्षा ली बल्कि विदेशों में अब वो नौकरी भी कर रहा है। और आप, आपके केस में आपकी नसों में मीडिया के सहारे इतना जहर भरा जा रहा है जिसकी मिसाल हम बहराइच और बाराबंकी में देख रहे हैं। मैं जानता हूँ आपके जहन में क्या सवाल होगा कि मुसलमानों ने पत्थर मारा या मुसलमानों ने कोई टिप्पणी की।
गलत बात है, नहीं होना चाहिए और उन्हें सजा मिलेगी। मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप मां की यात्रा निकाल रहे हो भाई, वहां पर मां की गाली क्यों दे रहे हो, चाहे वो किसी और को दे रहे हो। अगर आपके घर में एक धार्मिक आयोजन है, आपके घर के अंदर एक धार्मिक आयोजन है, ठीक है, नवरात्रि संपन्न हुए, आपके कई अनुष्ठान होंगे, तो क्या आप अपने घर के अंदर जो धार्मिक समारोह कर रहे हैं उसके अंदर मां बहन की गालियां देंगे? नहीं देंगे ना। अगर आप अपनी मां को सम्मानित कर रहे हैं, आपकी मां का जन्मदिन है, ठीक है, आपकी मां का जन्मदिन है, तो क्या आप अपनी मां के सम्मान में मां बहन की गालियां वहां सुनाएंगे उनके सामने? नहीं सुनाएंगे ना। तो सिर्फ इसलिए कि मस्जिद पर निशाना साधना है, इसलिए वहां पर मां की गालियों वाले डीजे के गाने बजाए गए। इसमें नुकसान किसका है बताइए? इसमें कौन बदनाम हो रहा है? इस पूरे खेल को समझिए दोस्तों। भारतीय जनता पार्टी के नेता के जो बच्चे हैं वो विदेशों में पढ़ रहे हैं, उनके बच्चे कभी दंगाई नहीं बनेंगे, उनके बच्चे कभी प्रदर्शन में नहीं शामिल होंगे। गोपाल मिश्र ने अपनी जान गंवा दी, 22 साल का युवा दोस्तों, चंद महीनों पहले उसकी शादी हुई थी, 22 साल का युवा, जान चली गई उसकी, और उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं। और भारतीय जनता पार्टी करप्शन पर देखिए किस तरह से पर्दा डालती है। सीधा सा सवाल है, मैं आपसे पूछ रहा हूं, सवाल का जवाब दीजिए। क्या आपने पूछा है भारतीय जनता पार्टी से कि क्यों क्लीन चिट देते हैं आप उन तमाम नेताओं को जो आपके पाले में शामिल हो जाते हैं? फिर कहां गया वो भ्रष्टाचार को लेकर नारा, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी। ढेरों परियोजनाएं। माधवीपुरी बुच के अडानी ग्रुप से लिंक्स हैं। माधवीपुरी बुच सेबी की प्रमुख हैं, साफ तौर पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। एक संसदीय समिति इसकी जांच कर रही होती है। माधवीपुरी बुच को बुलाया जाता है पूछताछ के लिए। आप जानते हैं उनके बुलौवे का विरोध कौन करता है? भारतीय जनता पार्टी का यह विवादास्पद और वाहियात सांसद निशिकांत दुबे। सीधी सी बात है भाई, अगर पूछताछ की जा रही है इसमें कुछ गड़बड़ नहीं है। माधवीपुरी बुच को कोई सूली पे नहीं चढ़ा रहा है, सिर्फ पूछताछ कर रहा है। मगर पूछताछ से भी देखिए कितना डरते हैं। आज जो मैं बात कहने वाला हूं ना, ये अतिशयोक्ति नहीं है। आजाद भारत के इतिहास में करप्शन को लेकर सबसे ज्यादा दोहरे मापदंड भारतीय जनता पार्टी के हैं। बड़े बड़े दावे किए गए थे। 2014 में कहा गया था बहुत हुआ भ्रष्टाचार की मार, अब की बार मोदी सरकार। अन्ना आंदोलन को पूरी तरह से भाजपा ने प्रायोजित किया था, आरएसएस ने प्रायोजित किया था। जिस लोकपाल बिल की बात की गई थी वो वजूद में है कहां? आज की तारीख में आप लोकपाल के पास जाते हैं तो लोकपाल जांच करने से मना कर देता है कि नहीं साहब यह मामला यहां फिट नहीं बैठता है। यानी कि जिस लोकपाल बिल पर भारतीय जनता पार्टी ने इतनी राजनीति की, वो लोकपाल बिल की जांच ही नहीं होती है। इस खेला को समझिए। भ्रष्टाचार को लेकर बीजेपी पूरी तरह से एक्सपोज्ड है, मगर समानांतर तौर पर नफरत के सहारे आपको असुरक्षित बताया जा रहा है, बनाया जा रहा है, हिंदू खतरे में है।
मैं फिर आपसे पूछना चाहता हूँ, मैं उस बहस में पढ़ना ही नहीं चाहता हूँ कि किसने पत्थर फेंका, किसने हिंसा की शुरुआत की। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि हम अपनी दुर्गा विसर्जन यात्राएँ निकाल रहे हैं और कोई माँ बहन की गालियों वाला गाना चल रहा है उस विसर्जन यात्रा में। यह सवाल हमें खुद से पूछना चाहिए कि नहीं? उत्तर प्रदेश के अंदर जो हो रहा है वो शर्मनाक है। यति नरसिंहानंद सरस्वती ने हजरत मोहम्मद साहब के बारे में आपत्तिजनक बयान दिया, दंगे जैसे माहौल हो गए। एक के बाद एक इस तरह की खबरें आ रही हैं। छत्तीसगढ़ में भी अराजकता फैली हुई है। वहाँ पर एक मुस्लिम पुलिस ऑफिसर्स की पत्नी और बेटी को मौत के घाट उतार दिया गया। लगातार इस तरह की खबरें आ रही हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इसे मीडिया जंगल राज क्यों नहीं कहता? सुप्रिया श्रीनेत ने इस मुद्दे को लेकर करारा हमला किया है, सुनिए वो क्या कह रही हैं।
महाराष्ट्र से लेकर उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ कानून व्यवस्था पूरी तरह से दम तोड़ चुकी है। ये जंगल राज नहीं तो और क्या है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि इस नफरत की आग को भड़का कौन रहा है और क्यों भड़का रहा है। सवाल यह भी है कि सांप्रदायिकता की बलिवेदी जो हमारे बच्चे चढ़ रहे हैं, जो कुर्बान हो रहे हैं, उनकी मौत का जिम्मेदार कौन है? क्या पुलिस और प्रशासन इतना निकम्मा, इतना नपुंसक हो चुका है कि उनकी नाक के नीचे हत्या और हिंसा भड़काई जा रही है और वो हाथ पर हाथ धरे बैठे? या असल में पुलिस और प्रशासन सत्ताधीशों के निर्देश पर इसको अपनी स्वीकृति दे रहे हैं? मीडिया का तो खैर क्या ही कहना, महाराष्ट्र से लेके उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ तक आपको एक शब्द सुनाई नहीं देगा और वो शब्द है जंगल राज। किसी भी टीवी स्क्रीन पर आपको योगी आदित्यनाथ, एकनाथ शिंदे या विष्णुदेव साय की कोई तस्वीर दिखाई नहीं देगी। इस्तीफा मांगना तो बहुत दूर की बात है। इसलिए आपके जो बच्चे नफरत में झुलसाए जा रहे हैं, ये जो बड़े-बड़े नेता आपके बच्चों के हाथ में तमंचे और तलवारें देकर उनको धर्म का स्वयंभू रक्षक बना रहे हैं, याद रखिएगा कि इनके बच्चे अमेरिका और यूरोप की बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, मोटा माल कमा रहे हैं और शांति से रह रहे हैं। तो ऐसा कौन है जो चाहता है कि जलती हुई बस्तियों पर उसकी नफरत की रोटी सिकती रहे? आखिर कब तक सांप्रदायिकता की आग में निर्दोष लोगों के घर झुलसकर स्वाहा होते जाएँगे? आखिर कौन है जो इस देश के बेबस बेरोजगारों को ड्रग्स के नशे में झोंक कर उनके हाथ में अवैध असलहे देकर उनको अराजक बना रहा है? और इसका ताजा उदाहरण अभी महाराष्ट्र से आ रहा है, जहाँ पर महज पचास हजार रुपए के लिए बाबा सिद्दीकी की गरीब लड़कों द्वारा हत्या कराई जाती है और उनका पूरा जीवन इसके बाद बर्बाद हो गया।
तो नफरत के इस खेल को समझिए, एकजुट होइए, इसको हराइए। अगर नहीं हराइएगा तो बहुत देर हो जाएगी, क्योंकि ये आपके बच्चों के भविष्य के बारे में है। उनके बच्चे बहुत सुरक्षित हैं, बहुत समृद्ध हैं और बहुत ठिकाने से लगे हुए हैं।
सीधी सी बात है दोस्तों, यहाँ कोई जंगल राज शब्द का इस्तेमाल करेगा नहीं, ना मीडिया, क्योंकि देखिए उत्तर प्रदेश में हर गुजरते दिन के साथ माहौल खराब हो रहे हैं और मुझे लगता है कि लक्ष्य नौ सीटों के जो उपचुनाव होने वाले हैं वो है। और फिर 2027 में जब विधानसभा चुनाव होंगे उससे पहले पूरी जमीन तैयार की जा रही है। और दूसरी तरफ आप भाजपा के पाले में शामिल होते हैं और आपके करप्शन के सारे केसेस उड़न हो जाते हैं। किसको मूर्ख बना रहे हैं आप? गिरबान में झांकिए और Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत, क्योंकि Abhisar Sharma तो सवाल पूछेगा, जवाब मांगे जाएंगे। नमस्कार।